फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे न्यू ब्लॉग पर स्वागत है। तो आज का ब्लॉग मैं अभी स्टार्ट कर रही हूँ और अभी इवनिंग टाइम है, शाम का टाइम है और मैं आज बहुत ही स्पेशल नाश्ता बनाने वाली हूँ, चटपटा सा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं हम क्या नाश्ता में बनाएंगे अभी। और मेरा हस्बैंड बोल रहे कुछ चटपटा बनाओ, तो वही चीज़ हम बनाने जा रहे हैं। चटपटा क्या बनाएंगे किचन जाने से ही पता चलेगा। तो चलिए बनाते हैं आज का रेसिपी क्या होगा देख देखते हैं और आप लोगों को भी दिखाएंगे। सोच रही हूँ ऐसा क्या बनाऊँ जो टेस्टी और चटपटा बने। तो जा रही हूँ नीचे, देखते हैं क्या बनाते हैं। तो गाइस चलिए फटाफट बनाते हैं और क्या क्या सामग्री चाहिए हम दिखाते हैं आपको। तो मैं काट लेती हूँ, उसके बाद हम आप दिखाएंगे हम क्या बना रहे हैं। तो गाइस हम यहाँ पर लिए हैं अदरक, मिर्चा, लहसुन का पेस्ट बनाए हैं, प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता।
और ये है फूलगोभी और इसको हम बारीक चॉप किए हैं और उसको आप ले भी सकते हैं, नहीं भी। यहाँ पर हम बचा हुआ दोपहर का चावल लिए हैं, मतलब भात, और हल्दी और नमक ऐड किए हैं और इसको अभी हम ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पर हम सूजी लिए हैं थोड़ा सा, तो ये ग्राइंड हो चुका है और देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आया है। और उसमें हम सूजी ऐड कर दिए। तो एक कटोरी भात में हम आधा आधा कटोरी सूजी लिए हैं। तो इसमें हम जो काट के रखे थे फूलगोभी, प्याज, टमाटर और धनिया पत्ता, सबको यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। तो इसको मिक्स कर लेते हैं सब। और उसके बाद थोड़ा सा हम यहाँ पर कॉर्नफ्लावर पाउडर डालेंगे। ये आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी, लेकिन हम डाल रहे हैं। डालने से थोड़ा टेस्ट अलग आता है, ये क्रिस्पी बनता है ज़्यादा, तो इसीलिए हम डाले हैं। तो यहाँ पर हम हल्दी पाउडर और थोड़ा सा ऐड कर रहे हैं, इससे कलर अच्छा आएगा। और थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे, उसमें थोड़ा नमक दिए थे, ज़्यादा नहीं दिए थे इसीलिए। तो इसको सबको अभी हम मिक्स कर लेंगे अच्छा से। यहाँ पर पानी नहीं देंगे, जब हम भात को पीसेंगे तभी हम थोड़ा सा पानी उसमें ऐड करेंगे और फिर पीसेंगे। तो यहाँ पर हम पानी नहीं दिए। और अभी हम थोड़ा सा बादाम दे रहे हैं। अगर आप काचा बादाम को थोड़ा भून के दे सकते हैं, ये भुना हुआ बादाम था, थोड़ा सा ही दिए हैं, ज़्यादा नहीं दिए हैं। और यहाँ पर हम लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा दिए हैं, इससे तीखापन अच्छा आएगा। तो इसको हम अच्छा से मिला दे रहे हैं। अगर आपको लगेगा थोड़ा सा टाइट है तो आप हल्का सा पानी दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम जिस टाइम गोल बना रहे थे तब हम नहीं दिए थे पानी। अगर आपको लगे कि ज़्यादा सूजी वगैरह हो गया तो दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम तेल भी गरम कर चुके हैं और रिफाइन ऑयल लिए हैं यहाँ पर। तो अभी इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे, उसके बाद ही हम लोग वो छोड़ेंगे, यहाँ पर फ्राई करेंगे।
तो तेल गरम हो चुका है और अभी इसको हम लोग यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, हाथ से ही देंगे और अच्छा से मतलब हाथ से गिरेगा। और ऐसे में आपको पूरा घल को मतलब पूरा पानी जैसा करना पड़ेगा, तो वो हम कभी नहीं किए हैं, इस इस तरह का ही किए हैं। वो पता नहीं किस तरह का बन जाएगा, फिर उठेगा कि नहीं, इसीलिए थोड़ा सा मोटा ही इसको करना है। तो इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और जब तक ब्राउन ना हो जाए तब तक हम लोग इसको पलटी करते रहेंगे। और अभी हम पलटी कर दिए हैं और थोड़ा देर बाद और फिर से पलटी करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना मस्त आया है और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनता है। ज़रूर अपना घर में ट्राई कीजिए। ये बिल्कुल चीज़ बॉल मिलता है मार्केट में, उस तरह का ही लगता है। तो बहुत ही चटपटा सा नाश्ता है, शाम के टाइम बना सकते हैं और खा सकते हैं। तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही अच्छा लगेगा आप जिसको भी खिलाएंगे और सब लोग बहुत ही तारीफ़ करेंगे ये रेसिपी बना के आप जिसको भी खिलाएंगे। तो इसी प्रकार हमको दूसरा बार भी ऐसे ही डालना। और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और कम सामान में बहुत ही टेस्टी चीज़ बन के रेडी हो जाता है। और चलिए प्लेट में अभी देते हैं, सबको खिलाते हैं कैसा बना है सबको पूछते हैं। तो यहाँ पर हम सॉस के साथ खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं, हम तो खाली ही खा जाते हैं।
तो गाइस बन तो गाइस बन गया मेरा चटपटा नाश्ता और मैं अभी लेके आई हूँ यहाँ पर गर्मा गर्म नाश्ता।
কি হবে?
न्यू डिश बनाए हैं, टेस्ट करके देखिए कैसा लग रहा है। लिए टेस्ट करके कैसा लग रहा है।
तो ये डिश हम पहले बना के खा चुके हैं, बट इनको हम कभी नहीं खिलाए थे, फर्स्ट टाइम खिला रहे हैं इनको। और मेरा ससुराल में सबको बहुत तारीफ़ किए और आप लोग भी तारीफ़ सुनना चाहते हैं तो ऐसा रेसिपी बना के सबको घर में खिलाइए।
तो गाइस आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो like comment share and subscribe please. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।